नमस्ते, अभी का त्योहार भगवद गीता जयनती के रूप में आ रहा है। ऐसे तो ये भारत का राष्ट्रिय त्योहार कह सकते हैं या पुरे विश्व का आंतर राष्ट्रिय त्योहार भी कह सकते है। विश्व में किसी भी ग्रंथ का जन्मदिन मनाया जाता हो तो एसी ये विश्व की एक मात्र घड़ना ये भगवद गीता जहनती है। गीता में एसा क्या है कि जो पूरे विश्व को आकरशित करता है। जैसे जैसे विश्व आगे बढ़ता जाता है एसे ही ये ग्रंथ का सारतत्व, ये ग्रंथ की उप्योगिता, ये ग्रंथ का महात्मिय समझ में आता है। गीता में इसका अध्येन होता है परंपरानुगत, उसको एक विज्ञान की द्रश्टी से कैसे प्रेजेंट किया जाए। उसके लिए संस्कृतियारिय गुरु कुलम खास करके वर्शोषे प्रयतनशील है। गुरुवर्य ने अपने प्रवचनों में भगवत गीता का कितनी बार उलेख किया है। संस्कृतियारिय गुरु कुलम के बच्चों को गीता कंठस्त करना विशुद्ध रूप में। अनिवार ये होता है। और गीता के तत्वग्यान को जैसे आयूरवेद और गीता का क्या संबन्ध है। खगोल गीता में कहां, किस लोप में उद्रूत होता है। और साइन्स कहां कहां, गीता में विज्जान के रूप में बताए गए है। और विज्यानों का कितना उलेख किया गया है, वो सारा कुछ हम उस रीतिशे अध्यान करते हैं, और खास करके पंचकोश विकास का ये बहुत ही अनमोल ग्रंत है, तो युवा लोग और और भी लोग उसको पड़े, उसे तुसे हर बार की तरह, इस बार भी हमने भगवद गी गीता का आयोजन किया है, तो इसमें एक आपको निबंध लिखना होता है, वो निबंध तीन सो से चार सो शब्दों में, तीन या चार प्रुष्टों में लिखना होता है, अपने मौलिक विचार, अपने को जो समझ में आता है, हमको जो समझ में आता है, उस तरह से उसको लेखन करना होता है, श्लोक उद्धरन करेंगे तो बहुत ही अच्छा है, इस बार का विशय भगवद गीता और आयुरवेद विज्ञान ये रखा गया है, एसे अनेक विशय हम हर बार रखते हैं, जैसे भगवद गीता जीवन का विज्ञान, भगवद गीता में विविद विज्ञानों का समन वई, तो इस बार भगवद गीता और आयुरवेद विज्ञान ये विशय रखा गया है, विशय को लेकर भगवद गीता का परिचय, भगवद गीता की प्रुष्ट भूमी, भगवद गीता में कहे गए अध्यायों में कहे गए विशयों के जानकारी, आयूरवेदे जीवन का विग्यान है उसी तरह से गीता भी जीवन का विग्यान है तो दोनों में क्या साम्य है दोनों मन के उपर भार देते हैं दोनों स्तदवरुत का पालन करने को बता रहे हैं दोनों मनुश्य जीवन की कुरुतार्थता को ग्यापित करते हैं, ऐसे बहुत सारे विशई जो गीता में और आयूरवेद में समान रूप से हैं, तो दोनों का हम comparative study करशकें, दोनों को जान सकें, दोनों आधविश्व फलक पर हैं, गीता तो पहले से हैं, कोरोना के कारण आ महत्व ज्यात हुआ सबको, तो ये दोनों को हम study करके, दोनों का अभ्यास करके, हम बहुत ही अच्छा समनवई करशकते हैं, आयूरवेद का और भगवद गीता का, इसे तो हमने ये स्पर्दा का आयोजन किया है, स्पर्दकों में कहीं से भी भारत में कोई भी कोने से स्प प्रुतिगुरुकुलम.com पर जो लिखा है डिस्क्रिप्शन में, उसमें गूगल फोर्म दिया है, उसको आप भरें और अपने निबंद को लिख कर, स्वहस्ताक्षर के या टाइप करके लिख कर, उसके साथ अपलोड कर दे, गूगल फोर्म में ही अपना नाम पता, जो महिती हम लेंगे, जिसक्य जिसक्य निबंद हमको उचित लगेंगे, आकरशक लगेंगे, महीती प्रत लगेंगे उनको पहले नमबर को 5000, दूसरे नमबर को 3000, तीसरे नमबर को 2000, ऐसे और आश्वासनी नाम एक 1000 के लगवग 810, ऐसे य करके ये एक पुरषकार के रूप मे हम इसको देने वाले है तो कहीं से भी आप निबन लगकर इसको भ्याज सकते है पुरशकार के लिए गीता नहीं है लेकिन लोगों को एक प्रोचसाहन मिले युवा वर्ग इस बाहने भी गीता को खोले और हम भी कुछ अपनी संस्ता की ओर्षे गीता की सेवा करशके जैसे क्रिस्टियानेटी है वाद बाइबल के लिए कितना करते है आज युवा लोग 14-14 साल का कोर्स होता है वहाँ उन्हें पुने में एक संस्ता है वह चोड़कर केवल बाइबल के लिए अपना जीवन समर्पन करके वह यहाँ पर आ जाते है प्रचार करने के लिए भारत में गीता के लिए हम इतना तो करही शकते है तो आप अवश्य ही गुगल फोम पर अपना जो निबंद लिक कर अपलोड करे गुगल फोम भरे और ज्यादा माहिती के लिए निचे दिये गए नमबरों पर संपर्क भी कर सकते है जैसा आए आप एसे निबंद लखने की कोशिश करे और इस बार सुरुवात करे तो उस बाहने भी हम गीता महीं रह सकते है एक महीने तक प्रोग्राम जो फाइनल है उसका परिणाम ओगीता जेन्ती जो इस बार 14 डिसंबर को है और ओप्रोग्राम का भी लाइव होगा साम को 6 बजे से तो ओभी गीता की अंत्याक्षरी और संस्कुरूत यारिय गुरु कुलम के विद्यार्थी वहाँ पर कारियक्रम करेंगे ओभी आप लाइव देख सकते है तो इस कारियक्रम को सफल बनाने के लिए आप ज्यादा से ज्यादा संख्या में गीता के उपर निबंध लिखे और यहाँ पर जो है ओ इस तरह से ये मुमेंट को आगे बढ़ाए और भी अपने मित्रों को और जो जो आयूर्वेद को लेजे खास करके आयूर्वेद के विद्यार्थी है ओ तो मैं उसको अनुरोध करता हूँ कि ओ भी खास इसमें हिस्सा ले ताकि ओ आयूर्वेद का वरणन गीता में केसा है ताकि वेद्य इसको एक अलग तरीके से एक अलग दुरुष्टी से गीता को समझ सके और आयूर्वेद को भी हम एक तत्वग्यान के रूप में समझ सके तो इस तरह से हम रोज गीता का स्वाध्याई करे आयूर्वेद का भी स्वाध्याई करे और एक अलग दुरुष्टी से गीता को देखने का प्रयत्न करे नमस्कार रई धन्वंतरी झाल झाल